सावन के सोमवार के दिन वरत रखने का विशेश महत्वा बताया गया है आज सावन सोमवार का चौथा वरत है सावन सोमवार के वरत को करने वाले भक्तों के लिए इस कथा का पाठ करना अनिवार्य है ऐसी मान्यता है कि सावन सोमवार के वृत में कथा का पाठ किये बिना वृत का पूर्ण फल नहीं मिलता है सावन सोमवार वृत कथा परानिक कथाओं के अनुसार एक साहुकार था वह भगवान शिव का अनन्यभक्त था उसके पास धन दौलत किसी भी चीज की कमी नहीं थी तब भी वह उदास रहा करता था क्योंकि उसकी कोई संतान नहीं थी और संतान प्राप्ती की कामना के लिए वह रोज भगवान शिव के मंदिर में जाकर दीपक जलाता था साहुकार के भक्ती भाव को देखकर एक दिन माता पारवती ने भुलेनाथ से कहा कि प्रभू यह आपका अनन्यभक्त है इसके सभी कष्टों को अवशित दूर करना चाहिए शिव जी बोले की है देवी इस साहुकार की कोई संतान नहीं है यही इसके दुख का कारण है माता पारवती ने कहा हे इश्वर कृपा करके इसे पुत्र का वर्दान दीजिए तब भुलेनाथ ने कहा कि है पारवती इस साहुकार के भाग्य में संतान का योग नहीं है अगर इसे पुत्र प्राप्ती का वर्दान मिल भी गया तो वह केवल बारा वर्ष तक ही जीवित रहेगा इसके बाद भी माता पारवती नहीं मानी और बोली प्रभु आपको इस साहुकार को पुत्र का वर्दान देना ही होगा वरना भक्त क्यों आपकी सेवा पूजा करेंगे माता के बार बार कहने से भुलेनाथ ने साहुकार को पुत्र का वर्दान देया लेकिन ये भी कहा कि ये पुत्र केवल 12 वर्ष तक ही जीवित रहेगा साहुकार ये सब बातें सुन रहा था ये सुनने के बाद वह पहले की ही तरह भोलेनात की पूजा अर्चना करता रहा वर्दान के प्रभाव से नवे महीने में साहुकार को पुत्र की प्राप्ती हुई परिवार में खूब खुशिया मनाई गई लेकिन साहुकार पहले की तरह ही उदास रहा और पुत्र की कमायू का जिकर उसने किसी से भी नहीं किया जब पुत्र ग्यारा वर्ष का हुआ तो एक दिन साहुकार की पत्नी ने पुत्र के विवाह के लिए कहा तब साहुकार ने कहा कि पुत्र अभी पढ़ने के लिए काशी जी जाएगा इसके बाद उसने पुत्व के मामा को बुलाया और कहा कि इसे पढ़ने के लिए काशी ले जाओ और रास्ते में जहां भी रुकना वहां यग्या और ब्राह्मनों को भुजन कराते हुए आगे बढ़ना वे दोनों इसी तरह करते हुए जा रहे थे कि रास्ते में एक राजकुमारी का विवाह हो रहा था जिससे राजकुमारी का विवाह होना था वह एक आंक से काना था उसके पिता ने जब अती सुन्दर साहुकार के बेटे को देखा तो उसने सोचा की क्यूँ न इसे ही दुलहा बना कर शादी के सारे कार्य संपन करा लिया जाए। इसके लिए राजा ने मामा को बहुत सारा धन दिया तब मामा बालक को दुलहा बनाने के लिए मान गया इसके बाद साहुकार का बेटा दुलहा बना और जब विवाह संपन हो गया तब जाने से पहले बालक ने राजकुमारी की चुन्वी पर लिखा की तेरा विवाह मेरे साथ हुआ लेकिन जिस राजकुमार के साथ तुम्हें भीजेंगे वह एक आंख से काना है इसके बाद वह अपने मामा के साथ काशी के लिए चला गया जब राजकुमारी ने अपनी चुन्वी पर लिखा हुआ पड़ा तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया तब बारात वापस लोट गई उधर मामा और भांजे काशी जी पहुंच गए थे एक दिन जब मामा यग्य की तयारी कर रहे थे और भांजा बहुत देर तक बाहर नहीं आया तो मामा ने अंदर जाकर देखा तो भांजे के प्रान निकल चुके थे वह बहुत परेशान हुए लेकिन सोचा की अभिशोक मनाया तो ब्राह्मन चले जाएंगे और यग्य अधुरा रह जाएगा यग्य संपन हुआ तो मामा ने रोना पीटना शुरू कर दिया तब ही भगवान शिव पारवती उधर से जा रहे थे तब पारवती जी ने शिव जी से पूछा है प्रभू ये कौन रो रहा है तब उन्हें पता चला कि ये तो वही साहुकार का पुत्र है तब पारवती जी ने कहा है प्रभू इसे जीवित कर दें नहीं तो रोते रोते इसके माता पिता के प्रान निकल जाएंगे तब भुलेनाथ ने माता पारवती से कहा कि इसकी अयू इतनी ही थी लेकिन मा के बार-बार आग्रह करने पर भुलेनाथ ने उसे जीवित कर दिया तब लड़का ओमनमा शिवाय का जाप करते हुए जी उठा मामा भांजे दोनों ने ईश्वर को धन्यवाद दिया और अपने नगर को लोटे रास्ते में वही नगर पढ़ा, वहां राजकुमारी ने उन्हें पहचान लिया तब राजा ने राजकुमारी को साहुकार के बेटे के साथ बहुत सारा धन दे कर विदा किया उधर साहुकार और उसकी पत्नी छट पर यह प्रण लेकर बैठे थे कि यदि उनका पुत्र सकुशल न लोटा तो वह छट से कूद कर अपने प्रांग त्याग देंगे तब ही लड़के के मामा ने आकर साहुकार के बेटे और बहु के आने का समाचार सुनाया लेकिन वे नहीं माने तब मामा ने शपत पूर्वक कहा तब दोनों को यकीन हो गया और दोनों ने अपने बेटे बहु का स्वागत किया उसी रात साहुकार को स्वपन में शिवजी ने दर्शन दे कर कहा कि तुम्हारे पूजन से मैं प्रसन हुआ इसलिए तुम्हारे पुत्र को जीवन दान दिया मान्यता है कि जो भी इस कथा को पढ़ेगा या सुनेगा उसके समस्त दुख दूर हो जाएंगे और उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी